तानक महता का उल्टा चश्मा क्या चुरन तो नहीं है हलो दादा जी आप बाल करने में जाके बात कीजिए ना या नेटवर्क नहीं मिलेगा अच्छा चोर आया था चोर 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 ओह कहा है चोर लंडन में है राकी ले लो भाई राकी राकी लेला भाई राकी राकी बाला राकी बाला राकी लेला भाई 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 रा पोड़े हो भाया क्या है आपको बोलना चाहिए राखी ले लो बेहन राकी अच्छा राकी लेलो बेहन राकी अरे बाय नीबो मिर्ची बाली राकी जितनी सुंदर है मेरे बाई सुंदर के हाथ पे अती सुंदर लगेगी वो राखी नहीं है बेहन जी, वो लिम्बू मिर्च है, उसकी डोट तुटकी इसलिए उपर रखा है अब बैया, यह राखी कितने की है? पचास रुपे की बस इतनी महेंगी राखी? क्या करें बेहन जी, महेंगाई का जमाना है भानू मती जी, महनत करने वालों से कभी भावतोल नहीं करना चाहिए और वैसे भी रुप्षा बंधन की बड़ी महेंगी गिफ्ट मिलेगी, आपको अपने भाव से फिर भी, इतनी महेंगी राखी? ओहो, लेलो न अभी, क्या अभी? और पच्छास रुपे में क्या होता है? लेलो अच्छा ये बताइए कि हम इस बार रक्षा बंधन पे कलकेता जा रहे हैं ना? हाँ अगली बार जाएंगे क्यों? आपने पिछली बार तो कहा था क्या अगली बार जाएंगे? हाँ, हाँ, तो मैं अपनी बात पे कायम हो ना? क्या रहा हूं? अगली बार जाएंगे? और इस ना पेर मुझे तो लगता है अब में कलकेताँ शिफ्ती हो जाना चाहिए अनजली? मैं तो आप से बाते ने करूं जाओ तो किस से करोगी? हलो? चिंटु मैया और तो खुछ नी होता हमारे फोन का पिल बढ़ जाता है अबे अरे ड्राइविंग मनाने थी किसे पैंसिल खुमाने आती है याफि मैं सिख्का दू ए चोटी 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 तपू के दोस कभी अके ले नी होते अबे तपू के दोस से पंगा लेना मतलब सीधा तपू से पंगा तपू के साथ पंगा चंगा नाए अबे फिर कभी देख लेंगे, कमान गाइस पढ़ गे दी सोनू, अगर वह रोकी फिर से तुमारे साथ कोई शराइद करे तो तपू को बल देना ज़रूर, ठैंकी टपू, टपू अपने दोस्तों थे ठैंक्स नहीं लेता टपू, यह सो स्वीट सोनू, वर्दी है बाई है अप्पी बोच चाल लाई यह सोनू, काई चाल लाई काई है मैं देख रहा था अभी तुमने उस तपू से हाथ को मिलाया और उसे थैंक्स क्यू का बाबा, राकी आना रास्ते में मेरे बाल कीच रा था काई? तपू ने डाटकर उसे भगा दिया हाँ अच्छा किया तपू ने बहुत अच्छा किया तु कल से ना तपू के साथ ही आना जाना हाँ एए एक मिनिट वो की आई क्या? काई गरस नहीं है क्यो? सवाल मत करो, Sonu तुमे पता है ना उस तपू ने अपने घर के बार कैसे हंगावा खड़ा कर दिया था अरे उस तपू में डिसिप्लिन नाम की चीज नहीं है अरे हमारे जमाने में डिसिप्लिन हुआ करता था आई मुझा भूक लगी है अच्छा अरे तू फटा फट फ्रेश हो ले मैंने तरी लिए पोहे बनाए है हाँ जा हालो मंदार अरे कर साइस तू का का संको स्कार बेरे गुड़ अच्छा मुझे क्यों नहीं बुलाया अच्छा हाँ वेरी गुड़ अच्छा पार्टी भाई जा मला कॉम पाई तो ही गुड़ेशन्स ओके ओके बाई अरे सुनिये अपना मंदार है ना कॉन मंदार मेरा कजिन उसने शादी कर ली है अरे वा उस टपूरी को लड़की दी किसने अरे उसकी बच्पन की दोस्ते है ना चिंकी उसकी पड़ोस में रहती थी परिवार वालों ने मना कर दिया तो उन लोग ने भाग की शादी कर ली अरे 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 उस पड़ोसी की लड़की के तो भाग फुट गया नसी फुट गया उसका मंदार से शादी कर ली शी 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 अरे उसे उस मंदार से तो बच्पन में दोस्ती नहीं करनी चाहिए थी यह बच्पन की दोस्ती आगी जा Sonu भी टपू की दोस्त है और टपू भईशा में दौन नहीं तो टपूरी तो बने गाई अगर टपू ने सौनू को फसा कर भाग कर शाधी कर ली तो मेरी हूश यार Sonu उस अंकल्चरर्ड घर में बहू बनेगी और जेठा मेरा संधी नहीं, नहीं, नहीं कहा है हो? कहा है जालो? नहीं, कहा है नहीं अच्छा सुनिये, रक्षाबंदन नजदी का रहा है मेरे भाई को राखे कुरियर कर दे ना? हाँ, रक्षाबंदन नहीं, अगर सुनु टपुक को सब के सामने राखी बान दे तो टेंशन ही नहीं, क्या बात है? यह, बेरी कुछ, मादर वेरी गूद आइडिया रक्षाबंदन नजदी का रहा है, मादवी, क्या बात है? मैंने अभी अभी वही तो बोला आपसे यस, यस, बूद आड़ा मादवी थैंक्यू मंदार बाभापुजी खाना रहे जाया नहें गाकर दिखाते पना किनी चाहने व्यटने खाने को सेने तोलrole में धोटे वी जार अट्चित ना वह एक प्ल yeah ए Noah अभी तक आया नहीं ए मज़ा कर रहा था अभी खाने कर टेम्ट, यह लोगा रजा गहा अटपू अरे मैंने ही उसे बेजा है वो क्या है, आज मैंने बनाई पेश्यल आईटम बनाई है ना तो वो देने के लिए मैता साइप के गर बर बेजा है अरे वाँ आग special क्या बनाया है? बैंगन का बर्गर बैंगन का बर्गर बैंगन का बर्गर अचा टपू के लिए बनाया है, नहीं आप सब के लिए यही है दया, तुम्हारा दिमाग ठिकाने पे बर्गर कभी बैंगन का होता है अरे आप चक रटो देखिये अरे मैं तो दिल पे पत्तर रखके खा लोगा लेकिन बापुची कैसे खाएंगे? मुझे चलेगा बापुची? अब और रहा नहीं लेख सकता मैं जो है वो लाओ हाँ हाँ लाती ममी बूग लगिया जल्दी काना लाओना मैंता साहिब को दिया या? हाँ लाती अपू, मैंता साहिब न खाया? हाँ एक बाइट खाया और फिर फिर? आपको फोन करने को बना चाचा जी मैं अंदर आ सकता हूँ? नहीं अर्या तु मास्तर का मास्तर ही रहेगा यह तेरा स्कूल नहीं गर है, आजा क्या बिड़े, क्या हुआ इस बार? वो टपू टपू? तो मुझा शांती से जीने क्यों नहीं देता तुझे शर्म नहीं आती यह देठा फेले पूछतो ले उसने क्या बापूजी इसमें पूछने का क्या है कंप्लेंग करने वाले बदलते हैं बाकि इसकी शरारते फिक्स होती है देखिये, टपू ने कुछ नहीं किया है देखा? कुछ नहीं किया क्यों कुछ नहीं किया तुने? कुछ नहीं किया? हाँ तो पिर तुम इदर क्यों आया हो? मैं टपू को शबाशी देने आया हूँ हाँ आज उसने मेरी सोनू को कुछ रारती बच्चों से बचाया और ऐसा सिर्फ एक भाई अपने बेहन के लिए कर सकता है अरे वै टपू, तुने सोनू को बच्चाया? हाँ ममी, क्योंकि सोनू मेरी दोस्त है अगर मैं टपू को कहूं के वो सोनू से राखी बंदवा है तो वो मनेगा नहीं लेकिन कहना तो है कैसे कहूं मुह से? किसको क्या कहना है, बोलो? नहीं, मैं कह रहा था के परसो रक्षा बंदन है हाँ, तो? उस दिन बहन अपने भाई को राखी बानती है क्या बात करते हो? हमेरे में भी रक्षा बंदन के दिन ही बहन भाई को राखी बानती है क्या बिड़े तुम क्या बोलने है, क्या चाहते हो बोलना भाई नहीं, मैं कहना चाहता था कि कुछ लोग ऐसे होते जो भाई बेन नाहोते वी एक दुसरे को राखी बानते हैं क्यों चैचै जी? हाँ हाँ हमारे गाउ में तो समू रक्षा बंदन मनाया जाता था समू समझते हो ना क्योंकि अगर किसी को भाई नहीं है किसी को बेन नहीं है तो वो भी साथ में रक्षा बंदन मना सके है ए इने चोक में मिल्स दे और खाना पीना जल्सा होता था और मज़ा तो तब आता था कि जिसको राखडी नहीं बनवानी हो उसे भी जबर जेस्ती सब के सामने राखडी बनवानी पड़ती थी बुजूर्गों के सामने ना नहीं बोल सकते थे दादा जी आप खोशी ते राखडी बंदवाते थे या जबर दस्ती थे अरे ये ठपू दादा जी को ऐसा नहीं पुछते तो नहीं कर रहे है कुछ खाने को दोगी की नहीं मैं जाई रही हूँ तो तो अर्षण जब दे आपने हम सब को यहां क्यों बुलाया है और लगता है पार्टी शाटी का प्रोग्राम है नहीं नहीं कोई पार्टी शाटी नहीं है सभी लोगों को आने दो फिर शुरुवात करेंगे सब लोग आगे मैं लेट होगे आपके स्कूल में बेवी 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 मैं तो सभी लोग आगए है तब मैं मीटिंग की शुरुवात करता हूँ भाई और बहनों हम सोसाइटी में एक फंक्शन मना रहे हैं जिसमें आप सभी को आना है वाह वाह बहुत बड़ी आइडिया है बिडे फंक्शन रखना ही चाहिए ससाइटी में क्या है फंक्शन के बाने सब एक दूसरे से गूल मिल के मिल सकते तो मैं तो कहता हूँ फंक्शन में सब को आना ही चाहिए है यह बेवकूफ उसको पूरा बोलने तो दे हम एस सथोड़ी होता है हमेशा ऐस्से घरते है किसी का सुनते नहीं किसी को बोलने नहीं देते खोड़ी बोलते रहते है तूम कितना बोलती हो चूप रोने भाई अभी बोलने दो भीड़े भाई को, हाँ बोलो देखिये, मैं चाहता हूँ किसे? मुझे, मुझे मेरे कहने का मतलब है, मैं चाहता हूँ कि सोसाइटी में सारवजनिक रक्षा बंदन मनाये जाए मतलब? मतलब ये कि सोसाइटी की सभी औरते, सभी मर्दों को राखी बांदेगी इसका मतलब मुझे भी राखी बंदवानी पड़ेगी? बभीता दीदी से? नहीं वे, मैं अपनी बीवी से राखी नहीं बंदवाऊंगा अरे, सोडी भाई, बीवी से राखी नहीं बंदवानी है इसका मतलब ये है कि अपने पती को छोड़ के बाकी मर्दों को औरते राखी बांदेगी अच्छा वीचार है वेरी गुड़ पन्ड़ा, कॉंडिले, कुड़कुले, पन्ड़ा, पॉंडिले, nelokudra निरकुड़ा, है करेक्ट ऐसे थवडी कोई सार्वाजनिक रक्षाबंदन मनाता है पूरी दूनिय में कोई नहीं मननाता है तो क्यों हमें इपना सूषाणिए-वोजनिक रक्षा-बंदन होता जा रहा है मान सम्मान कम होता जा रहा है और जैसा कि बच्पन में हम सभी को स्कूल की किताब में प्रतिग्या सिखाई गई थी के सारे भारतिया हमारे भाई बहन है कोई किताब में इसा कोई सिखाता है जी और जेठा भाई ऐसे सवाल पूछ के सब के बीच में अपनी मजाक मा तुड़वाई ये सारवजनिक रक्षा बंदन मनाने से हमारा भाई चारा बढ़ेगा ओजे बहन चारा भी बढ़ता है सारवजनिक रक्षा बंदन और मैं तो कहता हूं ये गोकुल धाम सोसाइटी में नी पूरे विष्व में मनाना चाहिए अरे चा कुछ भी बोल रहे हो सोटी देखो भाई हो बेनो मतलब एक आद्मी का फाल्तू प्रवचन सुनके सारवजनिक रक्षा मंदन सबको क्यों मनना जै मैंने कैंसल करो रहा है ऐसे कैंसल कर क्ते यार मैंने कुछ अच्छा की जाओ शथिए अरे बएया शांता आ बड़ेया अरे मैं समझाता हूँ शांतो जाओ आप हर चीज को नेगेटिवले क्यों सोचते हैं फुड़ा सा पॉजिटिव हो जाईए एक बेन कितने भाई को राखी बान देगी है और मान लो इतने अजरा भाई उसमा से एक भाई तो ऐसा होगा ना जिसको राखी नहीं बंदुआनी है तो मान लो के उसके मन में खोठ है आपको कैसा पता चलना अरे ये तो एक नंबर का बेवकूफ है बेवकूफ बीडे तुम अच्छा काम कर रहो तुम आगे बड़ो अरे इस जेठा को तो मैं समझा के नहीं तो लाच मार के मना लूँगा अरे सुनो सुनो इस बबुचक की बात मत मानना तुम लोग बीडे तुम आगे बड़ो हा तो ये तै रहा कि हम सभी लोग सारवजनिक रक्षा बंदन मना रहे है ये क्या बापुजी आपको यसा नही करना जिए पूरी सोसाल्टी के समने मेरा अपमान नहीं करना जिए बापुजी बापुजी हमेशा जो करते हैं वो सही करते हैं तु चुप रहे हैं तु चुप रहे हैं वही बोला बापुजी अरे तुझे बोल नहीं गदेडा और मुझे बात बता ये समू रक्षा बंद बापुजी, यह जो सम्मु रक्षा बंधन की प्रत्था है वो बिल्कुल गलत है, क्योंकि रक्षा बंधन एक पवित्र तेवार है, जिम्मेदरी का तेवार है, किसी ने मुझे राखी बांदी, तो जिनकी पर के लिए उसकी जिम्मेदरी मेरी हो जाएगी ना? ऑभी मानलो, हमारी सोसारण में से دस ओरतों ने मुझे राखी बंधन, अभी अर एक ओरत के महिने में 3 प्रब्लम तो होते ही है, तो दस ओरत के हिस्चाप से महिने के 30 प्रॉबलम हो गे, तो मेरा तो फूरा मुचा उनकी प्रब्लम सोल करने में जाएगा! अब हमारी चिंटा मत कीजिए वैसे भी आप पूरा दिन दुकान पर रहते हैं तो हम हमारा देख लेंगे अब दज में तीन पोबे में एक महिना वो सब इतना लंबा मत सोच दीमा खोड़ता हो जाएगा अरे फर बापो जी तुब लोग इतना अच्छा काम करने तो तू भी उनका साथ दे पपूजी मेरे बात तो सुने फिर क्या सोचा हाना ना चाहे कुछ भी हो जाए मैं बबीता से राखी नहीं बंदवाओंगा नहीं बंदवाओंगा तो नहीं बंदवाओंगा सारुजनिक रक्षा बंदन की घोष्णा किये भिडे साहब ने गोकुलधाम सोसाइटी में है ना कमाल की बात त्योहारों का देश है भई हमारा हिंदुस्तान अरे हां हमारे लोक तंत्र का सबसे बड़ा त्योहार है कल हमारा स्वाधीनता देवस आपको बहुत बहुत जेठालाल बबिता से राखी न बंदवाने के संकल्प को पूरा कर पाएंगे क्या सोनू टपू को राखी बांदे की अब हर क्या का जवाब तो आने वाले एपिसोड भी मिलेगा तो मेरे साथ देखना मत भूलिएगा क्या अगर आपको सबसे पहले तारक मैता का उल्टा आपडेट चाहिए लाइक शेर एंड सब्सक्राइब करना मद भूलना